हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्लास नाइन्थ की math से एक्सरसाइज 1.5 का क्वेश्चन नंबर 5 लेकर के आया हूँ। तो इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए, और video पसंद आएगा तो video को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं इस video को। तो इसमें ये हमारा क्वेश्चन नंबर 5 है, rationalise the denominator of the following. तो ये हमारे पास 4 क्वेश्चंस दिए गए हैं, इनके denominator को rationalise करना है, ठीक है। rationalise का मतलब होता है कि denominator में स्क्वायर रूट नहीं रहना चाहिए। तो देखो ये होता है हमारा स्क्वायर रूट साइन, ठीक है। क्या होता है? स्क्वायर रूट, या फिर इसी को बोलते हैं रेडिकल साइन। क्या बोलते हैं? रेडिकल साइन, ठीक है। तो हमें ये जो रेडिकल साइन होता है या जो ये स्क्वायर रूट होता है, इसको denominator से रिमूव करना होता है। इस प्रकार से रिमूव करना होता है कि वैल्यू वही रहे, वैल्यू में कोई चेंज ना आए। तो चलिए देखते हैं उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। तो ये हमारे पास 4 टाइप का क्वेश्चन है। Question number first, 1 upon square root seven. Question number second, 1 upon square root seven minus square root six. Question number third, 1 upon square root five plus square root two. And question number fourth, 1 upon square root seven minus two. So ये हमारे पास क्वेश्चंस हैं। मैं पहले इन क्वेश्चन को मिटा देता हूं, फिर एक एक करके सॉल्व करता हूं, ठीक है। तो इसमें हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है 1 अपान स्क्वायर रूट सेवन, ठीक है, ये हमारा क्वेश्चन है। अब इसको rationalise करने के लिए क्या करेंगे, सॉल्यूशन, इसको हम राइट कर लेंगे 1 अपान स्क्वायर रूट सेवन। अब ये नीचे जो भी होगा denominator में जो भी होगा, जैसे यहाँ पर denominator में स्क्वायर रूट सेवन है तो उसी स्क्वायर रूट सेवन से न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई करना है और denominator में भी मल्टीप्लाई करना है। ऐसे square root seven upon square root seven से मल्टीप्लाई कर देना है। तो मल्टीप्लाई करने के केस में क्या होता है, मल्टीप्लीकेशन ऐसे हो जाएगा 1 इंटू स्क्वायर रूट सेवन, फिर ये हो जाएगा square root seven into square root seven, तो ये डायरेक्ट मल्टीप्लाई होगा। तो 1 इंटू स्क्वायर रूट सेवन आएगा स्क्वायर रूट सेवन, और ये जो square root seven into square root seven है, देखो अगर ऐसे होता है square root n into square root n, तो हमारा आंसर एन मिलता है, क्योंकि square root square root cancel हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर square root seven into square root seven की वैल्यू आ जाएगी सेवन, और आपने denominator से स्क्वायर रूट को हटा दिया, रेडिकल साइन को रिमूव कर दिया, इसलिए ये rationalise हो गया और यही आपका आंसर होगा, ठीक है। तो इस तरीके का अगर कोई भी क्वेश्चन हो जहां पर वन अपान करके स्क्वायर रूट में कोई भी नंबर हो तो उसको rationalise करना हो तो इस तरीके से हम rationalise करेंगे। आप इसे राइट डाउन कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो अब हम क्वेश्चन नंबर सेकंड को rationalise करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करना होता है, जैसे ये नंबर है one upon square root seven minus square root six, तो इसका जो denominator है वो है square root seven minus square root six. तो आपको क्या करना होता है, जो ये साइन है इसका अपोजिट लेना होता है। जैसे कि यहाँ पर माइनस है तो ऐसे लेंगे square root seven plus square root six, और इस नंबर से यहाँ न्यूमरेटर और denominator में मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा वो फैक्टर जिससे हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो फैक्टर क्या हो गया, square root seven plus square root six. इसको करने के लिए आपने क्या किया, ये वाला साइन चेंज कर दिया, ठीक है, माइनस था इसको प्लस कर दिया। तो ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे नीचे ऊपर। Solution one upon square root seven minus square root six into square root seven plus square root six over square root seven plus square root six, ठीक है। नीचे ऊपर इसी से हमें मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। इसे मैं हटा देता हूं। अब जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये डायरेक्ट मल्टीप्लाई होगा, one into square root seven plus square root six over bracket open square root seven minus square root six bracket close into bracket open square root seven plus square root six bracket close, ठीक है। अब ये जो होगा, अगर आप वन से मल्टीप्लाई करोगे तो वापस से यही नंबर आएगा, तो इसको हम एज इट इज राइट कर देंगे square root seven plus square root six, ठीक है। देखो ये वाला जो है ना, इसके लिए एक आइडेंटिटी लगेगी, और आइडेंटिटी होता है square root a plus square root b into square root a minus square root b is equal to हो जाता है ए माइनस बी। क्या हो जाता है, ए माइनस बी। जैसे यहाँ पर देखो square root a square root b है, तो यहाँ पर डायरेक्ट हो जाएगा ए माइनस बी। तो उसी आइडेंटिटी का हम यूज करेंगे, तो यहाँ पर डायरेक्ट क्या हो जाएगा, सेवन माइनस सिक्स, क्या हो जाएगा, सेवन माइनस सिक्स। कैसे हो गया, इस आइडेंटिटी के थ्रू हो गया। तो आप चाहें तो इस आइडेंटिटी को भी राइट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस आइडेंटिटी को आप चाहो तो राइट कर सकते हो। तो देखो आगे हम इसको सॉल्व करेंगे, square root seven plus square root six over seven minus six कितना आ जाएगा, वन। और वन को आपको लिखने की जरूरत नहीं है, तो सीधे सीधे ये पूरा हटा दीजिए। तो आंसर कितना आ गया, square root seven plus square root six. यही हमारा आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। तो आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्ड है, one upon square root five plus square root two. तो हमें क्या करना होता है, देखो denominator को rationalise करना होता है। तो denominator हमारे पास है square root five plus square root two. तो इसका फैक्टर फाइंड करने के लिए क्या करते हैं, फैक्टर मतलब वो कौन सा नंबर है जिसे मल्टीप्लाई करें तो rationalise हो जाए। तो बस ये जो प्लस साइन है इसको चेंज कर देते हैं, यहाँ पे जो भी साइन होगा उसको क्या कर देंगे, इस वाले साइन को चेंज कर देंगे, प्लस है तो माइनस कर देंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा square root five minus square root two, यानी इसी से हमें क्या करना है, इसी से हमें न्यूमरेटर और denominator में मल्टीप्लाई करना है, ये वो फैक्टर है, ठीक है। तो क्या करेंगे, ऐसे मल्टीप्लाई कर देंगे। Solution one upon square root five plus square root two into square root five minus square root two over square root five minus square root two, ठीक है। इसकी जरूरत नहीं है, इसे हटा देते हैं। तो अभी के लिए मल्टीप्लीकेशन है तो होगा क्या, देखो ये डायरेक्ट मल्टीप्लाई हो जाएगा one into under bracket square root five minus square root two bracket close over square root five plus square root two into square root five minus square root two, ठीक है। अब वन से इसमें मल्टीप्लाई कराएंगे तो आंसर वही मिलेगा हमें, क्या मिलेगा, square root five minus square root two. लेकिन ये एक आइडेंटिटी पर बेस्ड होता है और वो आइडेंटिटी होता है square root a plus square root b into square root a minus square root b is equal to होता है ए माइनस बी, यानी कि डायरेक्ट टू नंबर्स को सब्ट्रैक्ट कर दो। तो ए है यहाँ पर फाइव, बी है यहाँ पर टू, तो डायरेक्ट यहाँ पर करेंगे फाइव माइनस टू, कितना करेंगे फाइव माइनस टू, तो रिजल्ट क्या आ जाएगा देखो, square root five minus square root two over three, कितना आ जाएगा square root five minus square root two over three. तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा one upon square root seven minus two, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम rationalise करेंगे, one upon square root seven minus two, ठीक है। सबसे पहले क्या करना होता है कि ये जो नंबर होता है, जैसे यहाँ पर denominator में लिखा है square root seven minus two, तो उसी से हमें नीचे ऊपर मल्टीप्लाई करना होगा। तो ऐसे राइट कर लेंगे square root seven two square root seven two. अब यहाँ पर साइन कौन सा लेंगे, ये जो साइन है इसका अपोजिट, यहाँ पर माइनस साइन है तो यहाँ पर क्या लगा देंगे, प्लस, क्या लगा देंगे, प्लस। ये होता है हमारा फैक्टर, यानी कि square root seven plus two से हम क्या करेंगे, न्यूमरेटर और denominator में मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो होगा क्या, देखो ये होगा हमारा one into under bracket square root seven minus two, और ये हो जाएगा under bracket square root seven minus two into under bracket square root seven plus two, okay.
तो अभी के लिए देखो, जब इस नंबर को वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो वापस से हमें वही नंबर मिलेगा, means square root seven minus two मिलेगा। इसको जब आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो एक आइडेंटिटी होता है square root a plus b into square root a minus b, तो यहाँ पर हो जाता है a minus b whole square. क्या हो जाता है? A minus b whole square. देखो ए पर स्क्वायर रूट है, बी पर नहीं है, तो ए का होल स्क्वायर नहीं होगा, बी का होगा, ठीक है। मतलब जो स्क्वायर रूट में है उसका स्क्वायर नहीं करना है, जो नहीं है उसका करना है। तो यहाँ पर सेवन स्क्वायर रूट में है तो सेवन का होल स्क्वायर नहीं करना है, सेवन के सेवन आ जाएगा। और टू स्क्वायर रूट में नहीं है तो इसका होल स्क्वायर करेंगे, टू का होल स्क्वायर फोर है ना, टू का स्क्वायर फोर। तो यहाँ पर इसको आगे सॉल्व करेंगे तो square root seven minus two over three कितना आ जाएगा, सेवन माइनस फोर थ्री। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।